नमस्कार दोस्तों आपको गौरव जी के टेक चैनल में आपका दिल से स्वागत है। कभी कभी हमें जीवन में अकेले लडने की आवशकता होती है। न कोई साथी था, न कोई गाइड करने वाला। उसके परिवार में भी उसकी सपनों को समझने वाला कोई नहीं था। इसलिए उसे लगता था कि वह अकेलेपन की जंजीरों में बंध है और उसके सपने अधूरे रहेंगे। फिर भी उसने निरंतर मेहंत की और अपनी आत्म विश्वास की आवास को बुलंद किया। उसकी इच्छा शक्ती और संघर्ष ने उसे सही दिशा में आगे बढ़ाने की शक्ती दी। एक दिन उसे अपने गाव के बाहर एक उस्तकालय का पता चला। वह आश्चर्यच कि थुआ क्योंकि उसे पहले कभी ऐसी जगह नजर नहीं आई थी। धीरे धीरे उसने उस उस्तकालय के दरवाजे पर कदम रखा। वहाँ जाकर उसने देखा कि लोग पुस्तकों के बीच खोए रहते हैं और वहाँ की शांती पूनता और ज्यान के वातावर्ण ने उसे संतुष्ट कर दिया। अपनी उतक्रिष्टता को पहचानते हुए उसने ने लिया निरनय किया कि वह पुस्तकालय में समय बिताएगा। धीरे धीरे वह पुस्तकालय की विभिन किताबों को पढ़ने लगा और नई दुनिया की खोज में निकल पढ़ा। दिनों बिताने के साथ साथ उसका ज्यान बढ़ता गया और वह अच्छे लेख को और दर्शकों के साथ रिष्टे बनाने लगा। इसी के साथ उसने लिखने का भी मन बना लिया। उसने कई लेख लिखे जिसमें से उसका एक लेख प्रकाशित हुआ और उसे अफसर मिला अपने लेख किये कौशल को दुनिया के सामने प्रदर्शिक करने का। वह लड़का जिसने कभी अकेलापन को एक रुकावट समझा था, अब एक प्रेनादायक उदाहरन बन गया। लोग उसे मान्यता देने लगे और वह लड़का अपने लक्षों की ओर अग्रसर होने में सफल हुआ। इस कहानी से हमें यह सिख मिलती है कि अकेलापन को एक सुनहरा अफसर बनाने के लिए हमें संधर्श करना चाहिए। हमारी संजमित्ता, समर्पन और मेहंत हमें अपने लक्षों की प्राप्ती की ओर आगे बढ़ा सकती हैं।